ऑटो कॉल रिसीव सेटिंग कैसे करें? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो के अंदर मैं आपको batane wala hu, अगर आपके नंबर पर कोई कॉल करता है और आप चाहते हैं कि आपका जो कॉल है वो ऑटोमेटिकली उठ जाए, फ़ोन को छूने की भी ज़रूरत ना हो, तो आप इस सेटिंग को कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ऑटो कॉल रिसीव सेटिंग को चालू करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूँ आप इसको चालू कैसे कर सकते हैं। इसको चालू करने के लिए आपको सबसे पहले डायलर वाले पेज को खोल लेना है, यानी ओपन कर लेना है। जैसे ही ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके का पेज दिख जाता है। अब यहाँ पे आपको एक छोटा सा सेटिंग वाला बटन दिख रहा होगा, आपको इस सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना है और क्लिक करते ही आप कॉल सेटिंग के अंदर चले आइएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऑटो आंसर का। आपको इस ऑटो आंसर पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन फिर शो हो जाएगा ऑटो आंसर का, आपको इसको चालू कर देना है। चालू करने के बाद अब यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन दिख रहा होगा डेली ऑटो आंसर, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेकेंड सेलेक्ट करना है कि आपका जब कॉल आए तो वो कॉल कितने सेकेंड के बाद रिसीव हो जाए, जैसे कि तीन सेकेंड, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड। तो फिलहाल मैं यहाँ पे तीन सेकेंड करता हूँ, ठीक है। अगर इसे आप यहाँ पे नो डेली कर देते हैं ना तो इससे क्या होगा, कॉल आते ही सीधे रिसीव हो जाएगा, ठीक है, टाइम भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर आप तीन सेकेंड सेलेक्ट कीजिएगा ना, तो यहाँ पे आपका तीन सेकेंड के बाद कॉल ऑटोमेटिकली रिसीव हो जाएगा। नीचे में भी कुछ ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे ऑलवेज, हैंडसेट्स ओनली और यहाँ पे ब्लूटूथ ओनली, यहाँ पे और भी काफ़ी सारा दिया हुआ है, ठीक है। तो इस ऑप्शन को आपको छोड़ देना है, फिर यहाँ से बैक आना है। अब जो भी कोई भी कॉल करेगा ना आपके नंबर पे, वो कॉल ऑटोमेटिकली रिसीव हो जाएगा। और चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली इसे करके दिखा देता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अपने दूसरे नंबर से मैंने कॉल लगाया, ठीक है। कॉल लगाने के बाद कॉल ऑटोमेटिकली आ गया और कॉल जो है ऑटोमेटिकली तीन सेकेंड के बाद रिसीव भी हो गया, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और इस तरीके से आप जो है ऑटो कॉल आंसर सेटिंग को बंद कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर से बताइएगा, वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।